दूरदर्शी और महिला सशक्तिकरण के प्रबल समर्थक भगत फूल सिंह जी का वैचारिक मत था कि भारतीय मूल्य प्रणाली में शिक्षित महिलाएं ही वास्तव में समतावादी और प्रगतिशील समाज का निर्माण कर सकती हैं। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय समाज सुधारक भगत फूल सिंह जी द्वारा सतासी वर्ष पूर्व देखे गए सपने की अभिव्यक्ति है। भगत फूल सिंह जी ने शिक्षित महिला को सामाजिक विकास की धुरी मानते हुए वर्ष 1936 में गांव khanpur kalan में केवल तीन कन्याओं के साथ कन्या gurukul की स्थापना की। यह महिला सशक्तिकरण की दिशा में साहसिक और मौलिक कदम था। इस विचार को बड़े पैमाने पर तत्कालीन समाज द्वारा सराहा और समर्थित किया गया, लेकिन समाज का एक वर्ग ऐसा भी था जो भगत जी के इस विचार से असंतुष्ट था और महिला विरोधी विचारधारा रखता था। भगत फूल सिंह जी को महिला शिक्षा के क्रांतिकारी विचार को प्रतिपादित करने के लिए कीमत चुकानी पड़ी और 14 अगस्त 1942 को उनकी हत्या कर दी गई। हालांकि भगत फूल सिंह जी की मृत्यु ने समकालीन समाज को झकझोर कर रख दिया, लेकिन महिला शिक्षा के विचार को पराजित नहीं किया जा सका। भगत फूल सिंह जी की समर्पित बेटी सुभाषिनी देवी जी ने न केवल gurukul का नियंत्रण संभाला, बल्कि नए जोश और उत्साह के साथ महिलाओं की शिक्षा को जारी रखा। उन्होंने गर्ल्स कॉलेज 1967 में, एजुकेशन कॉलेज 1968 में, आयुर्वेदिक कॉलेज 1973 में, महिला पॉलिटेक्निक 1984 में, टीआईजी भैंसवाल कला 1999 में और 2003 में लॉ कॉलेज की स्थापना की। शिक्षा के माध्यम से समाज के विकास और महिलाओं के सशक्तिकरण में उनके महान योगदान को स्वीकार करते हुए भारत सरकार ने 1976 में सुभाषिनी देवी जी को पद्मश्री से सम्मानित किया। भगत फूल सिंह जी और सुभाषिनी देवी जी का निधन हरियाणा और पड़ोसी राज्यों में महिला शिक्षा के इतिहास में एक युग का अंत था, लेकिन महिला शिक्षा की लौ को सुभाषिनी देवी जी की बेटी कमला रानी ने जीवित रखा, जो आज भी जारी है। अपने पूर्वजों से प्राप्त अनुभव और दृष्टि के साथ कमला रानी जी निरंतर vishwavidyalaya का मार्गदर्शन कर रही हैं।
मेरे नाना जी ने जो स्वप्न देखा था कन्या गुरुकुल खानपुर, आज वो विश्वविद्यालय का रूप लेकर निरंतर आगे बढ़ रहा है।
गुरु।
हजारों बेटियां यहाँ शिक्षा प्राप्त करके विश्वविद्यालय का नाम निरंतर ऊंचा कर रही हैं। हमारी वाइस चांसलर सुदेश जी भगत जी का स्वप्न पूरा करने में निरंतर कर्मयोगी की तरह से जुटी हुई हैं।
गुरुकुल ने अगस्त 2006 में अपने अस्तित्व का स्वर्णिम पल तब देखा जब हरियाणा सरकार ने इस ऐतिहासिक संस्थान को उत्तरी भारत का पहला महिला राज्य विश्वविद्यालय घोषित किया। तब से विश्वविद्यालय ग्रामीण महिलाओं की शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट केंद्र के रूप में उभरा है और अपने अद्वितीय इतिहास और विशेषताओं के कारण इसे university विद द डिफरेंस कहा जाने लगा है। इसके अलावा विश्वविद्यालय इस अर्थ में अद्वितीय है कि यह समाज विश्वविद्यालय इंटरफेस के मॉडल पर कार्य करता है। आधुनिकता के साथ परंपरा का जुड़ाव इसके मूल में है और परोपकारी परंपरा में इसकी उत्पत्ति है।
वैदिक गुरुकुल परंपरा में 103 वर्ष पूर्व जन्मे आज के भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय का हिस्सा होने पर मुझे बेहद गर्व है। समाज संबंध और जन भागीदारी के सिद्धांत पर आधारित भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय भारतीय शिक्षा व्यवस्था में अपनी एक पहचान बना चुका है और मुझे बताते हुए बहुत ही खुशी है कि जो आज की राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020 की, उसके जो अहम बिंदु हैं जैसे मल्टीडिसिप्लिनरिटी, शिक्षा व्यवस्था, एक ही परिसर में केजी से पीजी, भारतीय ज्ञान परंपरा और भारतीय भाषाओं पर बल और मूल्य आधारित शिक्षा पहले से ही भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में शामिल ही नहीं अपितु इसका प्रयोग भी हो रहा है और इन भारतीय मूल्यों को इस परिसर में रहने वाले शिक्षक और छात्राएं जो है उसको जी भी रही हैं। छात्राओं के बौद्धिक, शारीरिक, सांस्कृतिक और सामाजिक विकास हेतु सभी सुविधाएं महिला विश्वविद्यालय में मौजूद हैं। विश्वविद्यालय की पूर्व छात्राएं जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में कार्यरत हैं और अपने इस संस्थान का नाम रोशन कर रही हैं।
केवल तीन लड़कियों के साथ शुरू हुआ कन्या गुरुकुल आज का महिला विश्वविद्यालय बन गया है, जिसमें लगभग सात हजार लड़कियां अड़सठ शैक्षणिक कार्यक्रमों में नामांकित हैं।
विश्वविद्यालय चौदह विषयों में पीएचडी, चौबीस विषयों में स्नातकोत्तर, बाईस विषयों में स्नातक, आठ विषयों में पीजी डिप्लोमा, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कार्यक्रम अपने 18 विश्वविद्यालय शिक्षण विभागों, तीन घटक संस्थानों, पाँच विशेष केंद्रों, दो क्षेत्रीय केंद्रों और छह संबद्ध राजकीय महिला महाविद्यालयों के माध्यम से संचालित करता है। विश्वविद्यालय प्रारंभ से ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बुनियादी विशेषताओं जैसे बहुविषयक, केजी टू पीजी तक एक ही छत के नीचे और मूल्य आधारित शिक्षा पर बल देता रहा है। हरियाणा के माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी ने विश्वविद्यालय के लिए अपने संदेश में कहा है, मुझे यह जानकर अति प्रसन्नता हो रही है कि भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय खानपुर कलां ने गुरुकुल से विश्वविद्यालय तक के महिला शिक्षा सशक्तिकरण के अपने सफ़र को documentary के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने की पहल की है। विश्वविद्यालय ने अपने उद्देश्य को साकार किया है और शिक्षा द्वारा महिला सशक्तिकरण को सार्थक करते हुए ग्रामीण महिलाओं के जीवन में क्रांतिकारी बदलाव किया है। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में महिला विश्वविद्यालय का योगदान अनुकरणीय है। भगत फूल सिंह जी के महान विचारों को धरातल पर सिद्ध करने में जुटे भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय को हरियाणा सरकार की ओर से मैं साधुवाद देता हूँ और अपेक्षा करता हूँ कि महिला शिक्षा के क्षेत्र में यह विश्वविद्यालय भविष्य में भी इसी प्रकार उल्लेखनीय कार्य करता रहेगा। मैं documentary की परिकल्पना के लिए विश्वविद्यालय के कुलपति व सभी संकाय सदस्यों व छात्राओं को बधाई एवं शुभकामनाएँ देता हूँ। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय विभिन्न विषयों जैसे इंजीनियरिंग, कानून, प्रबंधन, वाणिज्य, अर्थशास्त्र, फार्मेसी, ग्रामीण विकास, होटल मैनेजमेंट, सामाजिक कार्य, शिक्षा, विज्ञान, मानविकी, सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, रूसी और आयुर्वेद में शिक्षा प्रदान कर रहा है। विश्वविद्यालय लगभग 400 एकड़ हरे भरे वाईफाई नेटवर्क वाले परिसर में फैला हुआ है। छात्राओं को सभी आधुनिक सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं।
आधुनिक डाइनिंग हॉल और व्यायामशाला से सुसज्जित छात्रावास, संकाय और कर्मचारियों के लिए आवासीय परिसर, खेल परिसर, अंतर्राष्ट्रीय अतिथि गृह, केंद्रीय पुस्तकालय, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, राष्ट्रीयकृत बैंक, डाकघर, पर्यावरण के अनुकूल ई रिक्शा और सुरक्षित वातावरण जैसी सुविधाएँ विश्वविद्यालय परिसर में उपलब्ध हैं।
Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya छात्राओं को पढ़ाई के लिए आधुनिक सुविधाएँ प्रदान करता है। हमारे विश्वविद्यालय में दो School हैं। स्कूलों में लाइब्रेरी, खेल का मैदान और आधुनिक लैब व मल्टीपर्पज हॉल की सुविधाएँ हैं। विश्वविद्यालय central library, language lab and research lab आदि दोनों से परिपूर्ण है।
Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya आसपास के गांवों को गोद लेकर सामाजिक विकास को प्राथमिकता देता है। Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya centre for society university interface and research स्थापित करने वाला पहला भारतीय विश्वविद्यालय है। यह केंद्र सामाजिक विकास के सभी पहलुओं जैसे स्वयं सहायता समूह, गांवों को गोद लेना, भूमि अभिलेखों के कंप्यूटीकरण और सौर रोशनी, प्रौढ़ शिक्षा, लोक चिकित्सा, ऊर्जा संरक्षण आदि पर शोध में लगा हुआ है। सी एस यू I R द्वारा प्रशिक्षित छात्राएँ सामाजिक विकास की प्रक्रिया में उत्प्रेरक के रूप में कार्य करती हैं। भारतीय ज्ञान परंपरा और विधाओं को संरक्षित और प्रचारित करने के लिए भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय यूजीसी द्वारा पोषित इंडिक एशियाई अध्ययन केंद्र की स्थापना करने वाला हरियाणा राज्य का पहला विश्वविद्यालय है। इस केंद्र ने अब तक दक्षिण कोरिया और दक्षिण पूर्व पूर्व एशिया पर तीन अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों का आयोजन किया है। इन सम्मेलनों पर आधारित पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय में छात्राओं को पारंपरिक और आधुनिक शिक्षा दोनों में प्रशिक्षित किया जाता है। प्रतिस्पर्धी नौकरी बाजार को ध्यान में रखते हुए विश्वविद्यालय ने अपनी सभी छात्राओं को कम्युनिकेशन स्किल्स में सक्षम बनाने का निर्णय लिया है। विश्वविद्यालय ने अत्याधुनिक भाषा प्रयोगशाला स्थापित की है। छात्राओं को अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच और रूसी जैसी विदेशी भाषाओं में प्रभावशाली संचार कौशल सीखने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। परिणाम स्वरूप हमारी छात्राओं ने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा प्रशासित बिजनेस इंग्लिश सर्टिफिकेट जैसी अंतर्राष्ट्रीय परीक्षाओं को सफलतापूर्वक पूरा किया है।
फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय खानपुर कलां छियासठ शैक्षणिक कार्यक्रमों के माध्यम से छात्राओं को रोजगार पूरक और मूल्य आधारित शिक्षा प्रदान कर रहा है। विश्वविद्यालय के सभी स्नातक पाठ्यक्रमों में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को क्रियान्वित किया जा रहा है। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय में समाज को केंद्र में रखकर शोध किया जाता है।
विश्वविद्यालय ने अंग्रेजी विषय के स्कूल और कॉलेज के शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के लिए staff training and research institute for teaching of English की स्थापना की है। अब तक संस्थान ने राज्य सरकार द्वारा प्रायोजित लगभग 1000 शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के लिए 10 शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए हैं। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय भारत के विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा पोषित मानव संसाधन विकास केंद्र स्थापित करने वाला सबसे युवा भारतीय विश्वविद्यालय है। एचआरडीसी पूरे देश के शिक्षक प्रतिभागियों के लिए ओरिएंटेशन और रिफ्रेशर पाठ्यक्रम और कार्यशालाएं आयोजित करता है। एचआरडीसी द्वारा अब तक हजारों शिक्षकों को लाभान्वित करने वाले ऐसे कई कार्यक्रम आयोजित किए जा चुके हैं। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय ने खेती की आधुनिक तकनीकों को विकसित करने के लिए पड़ोसी गांवों के किसानों के साथ सहयोग किया है। हरियाणा सरकार के इंडो इजराइल प्रोजेक्ट की सहायता से विश्वविद्यालय ने फ्रंट लाइन डेमोन्स्ट्रेशन सेंटर की स्थापना की है। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी पहचान बनाई है। यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, पोलैंड, दक्षिणी कोरिया, जापान, रूस, इंडोनेशिया, वियतनाम, श्रीलंका, नेपाल आदि देशों के शिक्षाविदों ने विश्वविद्यालय का दौरा किया है। विदेशों में अनुसंधान और अध्ययन के अवसर प्रदान करने के लिए विश्वविद्यालय ने सेंट कैथरीन विश्वविद्यालय यूएसए, बाल्टीमोर विश्वविद्यालय यूएसए, नॉटिंघम ट्रेंट विश्वविद्यालय इंग्लैंड, क्वांगवून विश्वविद्यालय दक्षिण कोरिया, डरबन विश्वविद्यालय दक्षिण अफ्रीका, ब्रिटिश काउंसिल नई दिल्ली आदि जैसे प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों और संस्थानों के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं।
डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर की तरफ से मैं आप सभी का अपने भगत फूल सिंह विश्वविद्यालय में अभिनंदन करती हूँ।
जहाँ तक बच्चों के वेलफेयर एक्टिविटीज़ की बात है, इसमें हमारा, हमारी university बहुत ज़्यादा बच्चों का ध्यान दे रही है और इन चीज़ों में ये बताते हुए कि हम क्या-क्या कर रहे हैं, सबसे पहले तो हम नीडी बच्चों को फाइनेंशियल असिस्टेंस दे देते हैं, चैरिटी फंड्स और अलग बहुत तरह की स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ हमारे यहाँ अर्न वाइल लर्न की स्कीम है, जिसमें बच्चियाँ पहले सीखती हैं और फिर उन्हीं सीखी हुई जो भी उनकी स्किल्स हैं उनको यहाँ इस्तेमाल करके वो अर्न, अर्न भी करती हैं। जैसे कि पंचकर्म की कुछ एक्टिविटीज़ हैं, हमारा पंचकर्म एंड ग्रूमिंग सेंटर है जहाँ वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं and they are being paid for that. It is totally on the no profit no loss basis and the students are earning only.
Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya के gurukul से vishwavidyalaya तक की यात्रा में बड़े पैमाने पर समाज सहित सभी हितधारकों का अपार योगदान रहा है। राज्य सरकार के अलावा यूजीसी जैसे केंद्रीय निकायों ने इसके विकास में अत्यधिक योगदान दिया है। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपतियों द्वारा किए गए अच्छे कार्यों को जारी रखते हुए वर्तमान कुलपति प्रोफेसर सुदेश भगत फूल सिंह जी के विजन और मिशन को साकार करने में उल्लेखनीय सेवा प्रदान कर रही हैं। आर्य समाज और gurukul परंपरा के अपने प्रशिक्षण और अनुभवों से प्रेरित प्रोफेसर सुदेश ने न केवल भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय में शैक्षणिक, खेल और सांस्कृतिक जीवन को पुनर्जीवित किया है, बल्कि शिक्षा के माध्यम से महिला सशक्तिकरण के विचार को भी मजबूती से दोहराया है।
भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय एक अनूठा विश्वविद्यालय है, a university with a difference, और इसको बनाने में भारत सरकार, हमारी राज्य सरकार, हमारे पूर्व कुलपतियों और स्थानीय समाज का अहम योगदान है। मैं सभी को धन्यवाद करती हूँ और भविष्य में भी जो है उनके सहयोग की अपेक्षा रखती हूँ और उनके मार्गदर्शन की भी अपेक्षा रखती हूँ। भारत की जो विकास गाथा में शिक्षित और सशक्त महिला की अहम भूमिका रहती है और आगे भी रहने रहेगी। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय इस दिशा में एक उत्प्रेरक की तरह काम करता रहेगा।
स्वयं के उदाहरण से काम करने में दृढ़ विश्वास रखने वाली प्रोफेसर सुदेश ने भारतीय लोकाचार और मूल्यों के आधार पर भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय को अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर मजबूती से स्थापित करने के लिए कई पहल की हैं।
वह विनम्रता के साथ दावा करती हैं कि भारतीय परंपरा और सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों पर आधारित आधुनिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय महिलाओं द्वारा वांछित गंतव्य बन गया है। प्रोफेसर सुदेश की इच्छा है कि भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय के स्नातक इस दुनिया को मानव अस्तित्व के लिए एक बेहतर जगह बनाने का प्रयास करें। वे अपने ऐतिहासिक अल्मा माटर को गौरवान्वित करें और भगत फूल सिंह जी के महावाक्य से प्रेरित होकर समाज की सेवा करें।